Hello everyone, welcome to my channel kitchen queen Anjana. आज हम बनाएंगे anda tikki. इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलो egg tikki बनाना शुरू करते हैं। anda tikki बनाने के लिए लेना है तीन मीडियम साइज़ के आलू।
आलूओं के छिलके उतार के इनको अच्छे से धो लेना है। अब इन्हें किसी बर्तन या ट्रे के अंदर अच्छे से कद्दूकस कर लेना है इस तरह से। आप चाहो तो इन्हें चाकू से बारीक चॉप भी कर सकते हो। आलू अच्छे से कद्दूकस हो चुके हैं। अब यहाँ पे एक बाउल लेना है और जो कद्दूकस किए हुए आलू हैं उनको दोनों हाथों की सहायता से अच्छे से इनका पानी निचोड़ लेना है। आलूओं को यहाँ पे इसलिए निचोड़ रहे हैं ताकि हमारी egg tikki के अंदर ज़्यादा मॉइस्चर ना हो जाए। अब यहाँ पे एक प्याज लेना है और इस तरह से बिल्कुल बारीक स्लाइसेस में काट लेना है। अब यहाँ पे कटे हुए प्याज को जिस बाउल के अंदर हमने आलू लिए थे उसके अंदर इनको डाल लेना है। ध्यान रखें इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब आलू और प्याज के अंदर डालना है अंडे। यहाँ पे दो अंडे लिए हैं और इनको इस तरह से तोड़ के इसके अंदर डाल लेना है। अब इनके अंदर डालना है मसाला, आधी चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो, आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच धनिया पाउडर और इसमें डालना है आधा चम्मच जीरा पाउडर। और अब यहाँ पे डालना है बेसन। बेसन यहाँ पे दो चम्मच लिए हैं और इसमें डालना है एक चम्मच मैदा। अब यहाँ पे इन सभी को फोर्क या चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेना है। और अब इसके अंदर डाल लेना है एक चम्मच चावल का आटा। इन सबको तब तक मिलाना है जब तक ये अच्छे से ना मिल जाए। इस तरह से आप मिलाते रहना। अब यहाँ पे एक पैन लेना है और इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई कप तेल।
तेल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे anda tikki का पेस्ट।
आप इस तरह से कोई भी एक गोल छोटी कटोरी ले सकते हो। पेस्ट को हल्का सा चम्मच की सहायता से फैला लेना है। इसी तरह से पैन के अंदर पाँच कटोरी पेस्ट की डालेंगे। आप चाहो तो इसे हाथ से भी डाल सकते हो। अब इन्हें चम्मच की सहायता से हल्का हल्का सा फैला लेना है। ध्यान रखें यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। इन्हें अब अच्छे से पका लेना है। anda tikki एक साइड से पक चुकी है। अब इन्हें पलटे की सहायता से एक एक करके इनको अच्छे से पलट देना है, जिससे दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक जाए। इन्हें जब तक पकाना है जब तक इनका गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। anda tikki बिल्कुल क्रिस्पी बनके तैयार हो चुकी हैं। अब इन्हें एक ट्रे के अंदर टिश्यू पेपर लगा के एक एक करके इनको निकाल लेना है। आप देख सकते हो anda tikki का कलर कितना बढ़िया है और ये बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी बनके तैयार हुई हैं। अगर आपको मेरी anda tikki की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.